कि दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले कि मैं भारत को भारती अताकी माननेता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं अब आप सवाल पूछ सकते हैं जिन बच्चों की लंबाई आपको कम लग रही है आप हमेशा उनका सिर दक्षन में रख्के सुलाई है थोड़े तीन-चार साल के बाद आपको खुद महसूस हो जाएगा लंबाई बढ़ती हुई दिखाई देगी राजी बाई कल आपने बताया था सुबह उड़ता ही पानी बिना चाहिए लेकिन जैन दर्म में यह बताता है कम से कम 48 मिनिट बाद में खुश भी लेना चाहिए जो जैन दर्शन में 48 मिनिट का नियम है ना सूरियोद होने के 48 मिनिट के बाद वो बिलकुल नियम सही है पका है वो नियम क्या है वो हमें समझने की बात है वो नियम ऐसा है जो पानी है ना पानी बहुत सारी जीवराशियों का संग्र है अब यह थोड़ी सूक्षम की बात है मैं जाना नहीं चाहता था लेकिन सवाल पूछ लिया इसलिए कहा पानी जो है सुक्षम जीव राशियों का संग्रह है आप चाहें तो पानी में लेंस लगा के देखें करोडों करोडों सुक्षम जीव आपको दिखाई देंगे इधर उधर भागते घूंते अगर देख लें तो दिली नहीं करें पानी पीने के हैं यह जो लार है न यह मैंने आपसे कहा कि सुबह के समय सबसे ज़्यादा तीवर होती है मेडिशनल प्रॉपर्टी ज़्यादा होती है इस लार की तो अगर आपने उठते से ही पानी पिया तो उसमें पूरी संभावना है कि ज़्यादा जीव राशी की हत्या होगी इसलिए जेन दर्शन यह कहता है अनावश्यक हिंसा से बचो हिंसा से बच सके हैं यह आदर्श है लेकिन अनावश्यक हिंसा से जरूर बचो अनावश्यक जरूरी नहीं है तो उसको हिंसा मत करो तो अनावशिक हिंसा से बचने के लिए जेन शास्त्रों ने, जेन आचारेों ने, ये कहा दिया जी 48 मिनिट के बाद पियो, ये 48 मिनिट में क्या हो जाता है? अड़तालीस मिनट में आपके मूं की जो लार है ना इसकी जो छारियता है ये कम हो जाती है बहुत कम हो जाती है बहुत तेजी से कम होती है और इसकी छारियता कम हुई alkalinity जिसको आप कहेंगे अंग्रेजी में तो जीवराशी के मरने की संभावना उतनी कम हो जाती है तो फालतु हिंसा से बचने के लिए जैन दर्शन ने ये कहा कि नवकारशी यो एक शब्द इस्तेमाल करते हैं हाँ तो ये उसके साथ उन्होंने जोड़ा वो 48 मिनट का कैलकुलेशन बागभट जी का भी है वो ये कहते हैं कि सुबह उठते ही 48 मिनट तक अगर आप इंतजार करते हैं तो मूँ की जो लार है इसकी छारियता कम होना शुरू होती है तो उठते ही पानी पीने में अगर आप जेन दर्शन पालन करते हैं तो 48 मिनट ध्यान रखो और अगर आप जेन दर्शन पालन नहीं कर रहे हैं तो आपके लिए शायद हिंसा हिंसा का उतना महत तो नहीं है लेकिन करें तो आपके लिए भी अच्छा है तो आप बोलेंगे जी 48 मिनट तक क्या करें बैठे रहें तो बगवान का नाम ले लो आप ईश्वर का जाप कर लो मंत्र का जाप कर लो कुछ कर लो और फिर पानी पिओ फिर उसके बाद आपकी दिन चर्या शुरू करो दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें